सच कहना बगावत है तो हाँ हम बागी हैं। ये वीडियो आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं के लिए खास वीडियो है। मुझे जहाँ तक जानकारी है, मैं चाहता हूँ अपना विचार आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं का जो वर्तमान हालात है, उस हालात को देखते हुए मैं एक स्पेशल ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। तो ये आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं का जो चयन हुआ है, ये भारत के संविधान की धारा आर्टिकल 45 में ऐसा वर्णन किया गया है, जिसको राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहते हैं। उसके तहत जो संविधान का मूल भावना है कि नागरिकों के लिए उनका जो सर्वांगीण विकास है, अर्थात उनके कल्याण के लिए भारत सरकार, राज्य सरकार मिलके कार्य करेगी और उसी के तहत ये भारत की संविधान की धारा आर्टिकल 45 जिसमें जो उल्लेख किया गया है कि छः वर्ष से कम आयु के बालकों के लिए प्रारंभिक बाल्यावस्था देखरेख और शिक्षा का उपबंध। राज्य सभी बालकों के लिए छः वर्ष की आयु पूरी करने तक प्रारंभिक बाल्यावस्था देखरेख और शिक्षा देने के लिए उप उपबंध करने का प्रयास करेगा करेगा। इसमें भारत के संविधान की धारा आर्टिकल 45 में ऐसा उल्लेख है कि छः साल तक के बच्चों का देख रेख भरण पोषण जो भी जिम्मेवारी होगा वो केंद्र के सहायता से राज्य सरकार उसको उठाएगी। और इसी के तहत जो आंगनबाड़ी केंद्र चल रहा है, जो उद्देश्य है कि राज्य के जो भी जो भी नागरिक हैं उनके लिए, उनके कल्याण के लिए राज्य सरकार, केंद्र सरकार मिल के काम करेगी और इसमें राज्य का विशेष इसमें योगदान राज्य को दिया गया है। तो इस उद्देश्य के पूर्ति के लिए आंगनबाड़ी केंद्र का निर्माण कराया गया है और जिसके तहत आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं की उसको कहिए चयन किया गया है। तो यहाँ सवाल ये होता है कि कहा जाता है कि अगर आपको फ्रूट अच्छा चाहिए तो रूट ठीक करें, लेकिन अभी जो परिस्थिति देखने को मिल रहा है कि यहाँ जस्ट उसका उल्टा हो रहा है कि अगर रूट रूट ठीक नहीं किया जा रहा है और फ्रूट और फ्रूट जो फ्रूट के लिए प्रयास किया जा रहा है, तो ये अगर जब तक रूट ठीक नहीं होगा तो अच्छा फ्रूट कैसे होगा। मेरा कहना ये है कि अभी वर्तमान में आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं का जो सैलरी है, अगर मैं आपको कहूँ कि दैनिक एक मजदूर का जितना मजदूरी है, उसके बराबर भी उनको सैलरी कहिए या मानदेय इनको नहीं मिल पा रहा है, और वो भी मानदेय इनको समय से नहीं आता है। और तो और आंगनबाड़ी सेविका या सहायिका के जो इनके जो क्लोज रिलेटिव्स होते हैं, वो इसी काम के लिए समझिए तो उनके उनको ब्लॉक ले जाने के लिए, ले आने के लिए या अन्य कार्य में सेवा देने के लिए एक परिवार के अन्य सदस्य को भी आंगनबाड़ी सेविका के साथ उनको योगदान देना पड़ता है। अर्थात कहूँ तो ये आंगनबाड़ी का जो ये जॉब है, खास करके सेविका का, ये समझिए तो परिवार के दो लोगों पर ये डिपेंड करता है, दो लोग इसमें अवश्य चाहिए। अब ऐसा होता है, और इसका आप अगर मैं अगर एक अगर भारत का अगर एक सूची अगर प्रस्तुत करूँ जो किस राज्य में किनको कितना सैलरी मिल रहा है, तो जान के आश्चर्य होगा। अगर देख अगर चूँकि यूट्यूब से ये लिस्ट लिया गया है, तो केरला में ये सैलरी लगभग दस हज़ार के आसपास है, आंध्र प्रदेश में सात हज़ार है, तेलंगाना में सात हज़ार है, यूपी में आठ हज़ार है, और बिहार में कहूँ तो छः हज़ार से भी कम है। तो ये हालात है, और ये ऐसा हालात है कि अगर मैं कहूँ कि ये कहने के लिए ये सरकारी सेवा में है, लेकिन इनका सैलरी है छः हज़ार से भी अगर कम मानदेय अगर जिनको मिल दिया जा रहा हो, मान के चलिए दो सौ रुपया से भी कम अगर जिनको डेली का अगर जिनको सैलरी आता हो, उनका क्या स्थिति होगा। और सेम कहानी उनके सुपरवाइज़र का है, आंगनबाड़ी में जो सुपरवाइज़र काम करते हैं उनका है। और ना तो Aanganwari Sevika Sahayika या सुपरवाइज़र के लिए किसी प्रकार का पेंशन का व्यवस्था है। अगर मैं काम की बात कहूँ तो ये कहने के लिए अभी अभी साढ़े नौ बजे से कहिए, नौ बजे से कहिए, एक बजे तक सेवा है, लेकिन इसमें बच्चों का पोषण जो भी ट्रैक भरना हो है या जो भी आंगनबाड़ी का जो भी कार्य पोषाहार है सब लिंक से जोड़ना है, उनको काम दिया जाता है। अगर ऐसा कहूँ तो ये आंगनबाड़ी सेविका का जो कार्य होता है ये चौबीस घंटे का, ये इनसे चौबीस घंटे का इनसे सेवा लिया जाता है। अगर कहूँ तो दस बजे रात में भी मैसेज एसएमएस आता है मोबाइल के माध्यम से, ग्यारह बजे रात में भी आता है, यानी कि इनको कब फुर्सत है इनको पता नहीं चलता है। और अगर छुट्टी की अगर बात कहूँ तो इनको आंगनबाड़ी सेविका आंगनबाड़ी केंद्र में छुट्टी नाम मात्र का होता है। अगर कहूँ तो अगर सरकार के किसी भी विभाग में कहिए, अगर पोस्टल डिपार्टमेंट को अगर के साथ भी जोड़ दिया जाए तो केंद्र सरकार का जो छुट्टी है समझिए उसके बराबर इसको छुट्टी है, अर्थात उससे भी कम छुट्टी है। तो इस प्रकार से आंगनबाड़ी जो कार्य कर्त्री हैं, सेविका या सहायिका अर्थात सुपरवाइजर हैं, उनका ज़िंदगी अगर समझा जाए तो ना उनका अभी भविष्य सही दिख रहा है, न वर्तमान सही दिख रहा है। तो ये उनके हालात हैं। और अगर मैं कहूँ तो उनके हालात के अगर कोई जिम्मेवार हैं तो आंगनबाड़ी जो अभी सभी जितने भी कर्मचारी संगठन हैं, सबका रजिस्टर्ड संगठन है, सबका रजिस्टर्ड ऑफिस है, लेकिन आंगनबाड़ी का वर्तमान में ना अभी इनका कोई लीगल कोई कोई लीगल डिपार्ट इनके जो जो अध्यक्ष कहिए या सचिव कहिए, राज्य में, जिला में, प्रखंड में, ना इनका कोई लीगल डिपार्टमेंट है, न इनका कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए कोई मुस्तैद है। सिर्फ ये क्या है कि जैसे अगर मैं कहूँ तो सिर्फ काम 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 काम। और तो और अगर मैं कहूँ कि आंगनबाड़ी जो सेविका सहायिका या अन्य इससे जुड़े हुए जिनका जो कार्य होता है, वो भी उनका आंदोलन धरना सूझबूझ के साथ नहीं होता है। अगर मैं बिहार की बात करूँ तो अभी वर्तमान में आंगनबाड़ी या कोई भी अगर जो व्यथित व्यक्ति है उसके लिए धरना स्थल सरकार से परमिशन लेने के बाद गर्दनी बाग में उसके लिए धरना स्थल का स्थान मुकर्रर कर दिया गया है। लेकिन आंगनबाड़ी वर्कर जब होंगे तो पटना के डाक बंगला चौराहा पर मॉर्निंग में जाएंगे, शाम में लाठी खा के फिर वापस चले आएंगे। तो इसमें सूझबूझ का अकाल दिखता है। तो अगर मैं ऐसा कहूँ कि आंगनबाड़ी जो कार्यकर्त्री हैं, सेविका हैं, सहायिका है या सुपरवाइज़र हैं या अन्य इससे जुड़े हैं, तो उनकी जो वर्तमान स्थिति है उनके जिम्मेवार मैं समझता हूँ वो खुद हैं। अगर उनको सुनियोजित तरीके से कहिए, संवैधानिक तरी तरीके से कहिए, अगर मैं ऐसा कहूँ तो न इनको न इनको केस लड़ने वाला अभी तक इनको कोई डिपार्टमेंट है, न इनका कोई जिम्मा लिए हुए हैं कि इनको समान वेतन के लिए, समान अधिकार के लिए इनको हाई कोर्ट कहिए, सुप्रीम कोर्ट में जो रिट फाइल किया जाए, न इस प्रकार का कोई इनका संगठन है केस लड़ने के लिए, न इनको धरना देने या दिलाने के लिए इनका किसी प्रकार का संगठन है। और ऐसा है कि ये आंगनबाड़ी वर्कर हैं, इनका बहुत से जो वर्कर हैं रिटायर कर गए, उनका जीवन तो उनका समझिए जो जीवन था वो तो प्रभावित हुआ ही। अभी जो वर्तमान Aanganwari Sevika Sahayika है या सुपरवाइज़र है, उनका भी जीवन प्रभावित होता दिख रहा है। तो इस परिस्थिति में दो सौ रुपया पर दे, दो सौ रुपया भी बिहार में डेली नहीं है, उस पर इनको कार्य करना पड़ रहा है। न इनका समझिए तो <coughs> ऐसा कहूँ कि जैसे सावन होता है, भादो होता है, तो उसमें जब बारिश होती है तो बारिश के उपरांत क्या होता है, जो सीजनली जो आप देखते हैं नदी में कुछ फ्रॉग निकल आते हैं, इसी प्रकार से इनका आंदोलन होता है। यानी न कोई इनका सुनियोजित तरीके से इनको कोई समझाने वाला है, न कानूनी इनको, कानूनी रूप से इनको कोई गाइडलाइन देने वाला है, न इनके लिए कोई लड़ने वाला है। और तो और इनके लिए अगर कहूँ तो इनका जो अधिकार है उसके लड़ने के लिए जो समुचित व्यवस्था, मेरा कहने का मतलब ये है कि ना हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में इनका सही से लड़ाई हो पाता है, ना इनका धरना सही से हो पाता है। आंधी तूफान के तरह इनका धरना शुरू होता है, आंधी तूफान के तरह ख़त्म हो जाता है। तो अगर मैं ऐसा कहूँ कि इनमें जो अध्यक्ष इनके आंगनबाड़ी के संगठन में जो भी, जो इनका जितना भी जितना भी इनके अध्यक्ष जो दावा कर रहे हैं, सचिव कह रहे हैं, मेरी नज़रों में उनमें फॉल्ट दिख रहा है। क्योंकि नेता जो होता है उनमें जुझारूपन दिखना चाहिए, उनमें दूरदर्शिता दिखना चाहिए, उनमें अड़ने का कैपेसिटी होना चाहिए। क्योंकि जो भी नेता होता है वो राष्ट्र का धरोहर होता है, उसको राष्ट्र के लिए सोचना पड़ता है, अपने संगठन के प्रति वफादार होना पड़ता है। लेकिन आंगनबाड़ी जो वर्कर हैं उनमें दूरदर्शिता का कहिए, त्याग का कहिए, ये सारा कमी दिखाई दे रहा है। और ऐसा है कि अगर मैं कहूँ वर्तमान में तो इनका अगर स्थिति कहिए, कहने के लिए तो कसम वादे प्यार वफा सब बातें हैं, बातों का क्या, हमारे नेता बड़ी बड़ी बातें करेंगे। अगर अगर जो भी नेता हैं उनको अगर कहा जाए जो इस पर आप बोलिए तो वो दस साल बीस साल पहले का कहानी कहना चालू शुरू कर देते हैं कि आंगनबाड़ी का ऐसा स्थिति था, वैसा स्थिति था, मैंने ऐसा ठीक किया, मैंने वैसा ठीक किया। और अभी वर्तमान स्थिति है कि आंगनबाड़ी जो भी सेविका सहायिका है उनका स्थिति बद से बदतर है और इतना कम सैलरी में उनको काम करना पड़ रहा है। ये तो ये बातें हो गई। अगर दूसरे तरफ और कहा जाए कि इनका भविष्य, तो केंद्र सरकार ने स्कीम जो बनाया इनको ट्रेनिंग देने के लिए, वो ट्रेनिंग कहाँ, वो स्कीम कहाँ चला गया? चूँकि बिहार से होकर गंगा नदी बहती है तो हो सकता है गंगा के धार में या गंगा के धार में बह गया, या यहाँ आंधी, यहाँ फ्लड आता है, फ्लड में बह गया। अभी तक जो ट्रेनिंग का कार्य जो शुरू हुआ था, जिसको स्कूल से जोड़ने का जो प्लानिंग था, अभी तक वो अधर में लटक गया। जो उलझ कर रह गई है फाइलों के जाल में, रोशनी वो गांव तक पहुंचेगी कितने सालों में। तो अगर आप, मैं है प्रीत जहाँ की रीत सदा मैं गीत बहा के गाता हूँ, भारत का रहने वाला हूँ, भारत की बात बताता हूँ। अगर दूसरे देशों से, अगर विकसित देशों से तुलना किया जाए तो वहाँ का जो पॉलिसी होता है, पहले रूट ठीक किया जाता है। लेकिन अभी जो यहाँ का पॉलिसी है, खास करके बिहार का, भारत का जो पॉलिसी है, पहले रूट ठीक किया नहीं जा रहा है, पहले फ्रूट ठीक किया जा रहा है। भारत में अभी जो प्रोफेसर का जो सैलरी है, तो मैं समझता हूँ जो फुल फ्लेज जो जो भी नियमित प्रोफेसर है, उनका कुछ ऐसे होते हैं जो नेट वगैरह कंप्लीट करते हैं, एक लाख बीस हज़ार से उनका शुरुआत होता है लमसम, यानी उनको एक लाख बीस हज़ार सैलरी से उनका शुरुआत होता है। क्यों? चूँकि क्या है जो वो बड़े स्टूडेंट को पढ़ाते हैं, लेकिन जहाँ रूट ठीक करने की बात है, ग्रास रूट की बात है, वहाँ दो सौ रुपया डेली दिया जा रहा है। जबकि विकसित देशों का पॉलिसी है कि पहले रूट ठीक किया जाता है, अर्थात पहले जड़ ठीक किया जाता है, जब जड़ ठीक होगा तो ऑटोमेटिक फ्रूट ठीक हो जाएगा। तो आप जो समझने वाले हैं वो समझ सकते हैं कि पॉलिसी क्या है। जब आंगनबाड़ी वर्कर खुश नहीं रहेंगे, जब उनका भविष्य सुरक्षित नहीं रहेगा, तो वो क्या कार्य करेंगे? जो खुद प्यासा है दूसरे को, दूसरे के प्यास को क्या समझेंगे? तो ऐसा है कि जो ये जो चैनल के माध्यम से ये आंगनबाड़ी जो सेविका सहायिका है उनके हक के लिए जो मैं मांग कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत दिनों से मेरी सोच थी, मैं इस बात को अपने दिल में दबा के रखे हुए था, लेकिन आज क्या है कि मैं भी पेशे से एक वकील हूँ, पटना हाई कोर्ट में मैं वकालत करता हूँ, तो मुझे जिज्ञासा हुई कि इनका जो दशा है देखकर मुझे, मैं ऐसा कहूँ कि मुझे भी रोना आ गया है। मैं चाहता हूँ कि इनका स्थिति सुधरे, तो इस चैनल के माध्यम से, the eagle by Mohammad Merajuddin के माध्यम से मैं बिहार के जो आंगनबाड़ी जो वर्कर सेविका सहायिका के जो भी हैं दावा करते हैं कि मैं उनका नेता हूं, मैं उनको चैलेंज कर रहा हूं कि आप अगर सच में इनके शुभचिंतक हैं तो आप कानूनी रूप से लड़ाई लड़ने के लिए आप एक विभाग बना दीजिए। ये हो गया। दूसरा क्या है कि आप इनके हक के लिए, अधिकार के लिए आपको अपने परिवार को त्याग करना होगा। अगर आपको ऐसा कहूँ कि आपको जूझना पड़ेगा, आपको चिपरी चु, चिप, चिपरी चुपरी बातों से बाहर निकलना होगा, संकीर्ण विचारधाराओं से, धारा से बाहर निकलना होगा और आपको ऐसा सोचना होगा कि जो जो देश सेवा होता है सबसे बड़ा सेवा होता है, राष्ट्र सेवा होता है सबसे बड़ा सेवा होता है। और आपको सेवा के माध्यम से आपको पूरे बिहार का दौरा करना होगा, लोगों को जो भी Aanganwari Sevika Sahayika है उनको जोड़ना होगा, उनको भरोसा दिलाना होगा कि नहीं, आप ही असल में इसके आप अध्यक्ष और सचिव होने के लायक हैं। तो ये मेरा कहना है। तो ये जो चैनल के माध्यम से मैं Aanganwari Sevika Sahayika के लिए जो ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, मेरा मुख्य उद्देश्य है कि ये जो स्थिति है Aanganwari Sevika Sahayika का, ये इस चैनल को के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री को, माननीय प्रधानमंत्री को, माननीय बाल विकास जो भी विभाग के कंसर्न अथॉरिटी है, जो भी अधिकारी हैं, उनको ये ये संदेश जाए और वो अविलंब इनके लिए, अगर मैं, मेरा ऐसा कहना है कि इनको जो स्कूल से जोड़ा जा रहा है, इनको स्कूल से जोड़ के समान वेतन, इनको समान लाभ दिया जाए। ये मेरा इस चैनल के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री को, माननीय प्रधानमंत्री को ये मैसेज, माननीय उप मुख्यमंत्री को ये मैं चाहता हूँ कि इस चैनल के माध्यम से उन तक ये संदेश पहुँचे कि वर्तमान स्थिति आंगनबाड़ी सेविका और सहाय सहायिकाओं का बद से बदतर स्थिति है। अब जो ऐसा मैं चाहता हूँ कि अगर इसमें अगर सुधार नहीं हुआ तो मैं ऐसा कहता हूँ कि कोई माफ़ करे नहीं करे, भगवान आपको जो भी इसके जिम्मेवार हैं आपको कतई माफ़ नहीं करेंगे। तो जो भगवान का जो न्यायालय होता है, सबसे बड़ा न्यायालय होता है, अगर इनकी स्थिति को अभी तक अगर इस पर संज्ञान नहीं लिया गया तो मैं समझता हूँ आंगनबाड़ी जो कार्यकर्ता, जो कार्यकर्त्री हैं, सेविका सहायिका है, उनके बच्चों का, उनके परिवार के सदस्यों का ये जो एक समझिए अंदर से जो दिल में जो एक आह बैठा हुआ है, वो आह ज़रूर कहीं ना कहीं आसमान से टकरा के इसके जिम्मेवार जो भी हैं उन तक ज़रूर ये उनको ऐसा गांव के भाषा में कहूँ तो उन तक पड़ेगा। तो यही कहना है। और आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका जो भी हैं उनसे मेरा आपसे अनुरोध है कि आप संगठन, जो भी आपका संगठन है, आप संगठन से जुड़ें, आप संगठन को मदद करें और निगेटिव नहीं सोचें। अगर ऐसा कहूँ कि एकता में ताकत होता है, संघ में ताकत होता है, आप संघ में जुड़ें और जो भी इसके प्रतिनिधि हैं, चूँकि अगर आपका ये अगर जो इस तरह से दयनीय स्थिति है, इसके कहीं ना कहीं आप खुद जिम्मेवार हैं। तो अगर आपका जो धरना हो तो उसमें तन मन धन के साथ धरना में आप अपनी बात धरना के माध्यम से संवैधानिक तरीके से ये बात आप सरकार तक पहुंचाएं, ये बात आप पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस तक पहुंचाएं, ये बात सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस तक पहुंचाएं कि आपका जो स्थिति है, ना आप ना घर के हैं ना घाट के हैं, आप ना अच्छे से जी रहे हैं ना अच्छे से मर रहे हैं और आपका विकास इसके कारण अवरुद्ध हो रहा है। तो यही इस चैनल के माध्यम से मेरा ये कहना है कि अभी जो वर्तमान स्थिति है, ये आंगनबाड़ी वर्कर, ये भारत के संविधान में इसको उल्लेख किया गया है नीति निर्देशक तत्व आर्टिकल 45 में, जिसमें छः साल के बच्चों तक का जो विकास है वो राज्य सरकार करेगी, केंद्र सरकार करेगी। तो ऐसा मेरा कहना है कि बिहार के जो भी Aanganwari Sevika Sahayika, अगर ये आप तक मेरा ये वीडियो जाएगा, आपसे निवेदन है कि इस चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें। और मैं भी इस देश का नागरिक हूँ, अगर आप अगर कहीं ना कहीं अपनी आवाज़ को नहीं उठा सकते हैं तो मैं चाहता हूं इस चैनल के माध्यम से आपकी आवाज़ को सरता, सरकार तक पहुंचाऊं। और मेरा आपसे निवेदन है, जो आपके, आप या आपके जो भी रिलेटिव्स हैं, इस वीडियो को इस आप सरकार के पोर्टल तक पहुंचाने का कोशिश करें ताकि आपको समान वेतन का लाभ मिल सके। और यही मैं कहूँगा, अगर, अगर चूँकि जो भी आंगनबाड़ी जो सेविका सहायिका हैं उनसे मेरा शॉर्ट में कहूँ तो कहना यही है कि आपका जो केंद्र चल रहा है ये भारत के संविधान में मेंशन है आर्टिकल 45 में, और आपको समान वेतन मिले, आपको स्कूल से जोड़ दिया जाए, समान वेतन मिले, आपका जो ट्रेनिंग का प्रोसीजर है उसको अविलंब चालू किया जाए और आपका, आपके लिए पेंशन का सुचारू रूप से व्यवस्था हो। और यही यही है कि आपके सर्वांगीण के विकास के लिए सोचा जाए। अगर ये, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।